बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, I hope you are all fine. Welcome to Gulfishan high school online lecture system. Today my lecture is for class 8 and my subject is maths. Chapter number 2 है हमारा रियल नंबर्स। हमारी एक्सरसाइज है एक्सरसाइज 2.4। स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने अपनी पिछली एक्सरसाइजेज में स्क्वायर रूट फाइंड करते रहे हैं प्राइम फैक्टराइजेशन और डिवीजन मेथड से, इस एक्सरसाइज में भी हमने वही चीज़ें पढ़नी है जो हम पिछली एक्सरसाइज में पढ़ते आए हैं। तो इसमें हमने स्क्वायर रूट फाइंड करना है फैक्टराइज प्राइम फैक्टराइजेशन के ज़रिए से पहले सवाल में। तो उसमें देखिए, पहला सवाल है हमारे पास 49 ओवर 64। पिछली एक्सरसाइज में क्या फ़र्क था कि उसमें जब हम फैक्टराइजेशन हम करते थे तो सिर्फ एक रकम की होती थी, यहाँ पर हमने दो दो रकमों की फैक्टराइजेशन करनी है और फिर जब हमने उसको सॉल्व करना है सवाल को देखें तो वो ओवर की फॉर्म में है, डिवीजन की फॉर्म में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनका एलसीएम लेंगे। पहला सवाल है हमारे पास 49 ओवर 64। 49 का एलसीएम लेंगे, वो 7 से सॉल्व होगा। सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन वन ज़ा सेवन, जो कि 49 की प्राइम फैक्टराइजेशन होगी। फिर उसके बाद 64 की फैक्टराइजेशन करेंगे। 64 की फैक्टराइजेशन क्या है, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, फिर 32 को 2 पे करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर 16 को 2 पे करेंगे तो 8 आएगा, 8 को 2 पे करेंगे तो 4, 4 को 2 पे करेंगे 2 और 2 को 2 पे करेंगे तो 1 आंसर हमारा आ जाएगा। इस तरह से 6 टाइम 2 जो है वो रिपीट होगा, जो कि हमारी 64 की प्राइम फैक्टराइजेशन होगी। यहाँ पे क्वेश्चन में थोड़ा सा वो 16 लिख दिया गया है, यहाँ पे 64 आएगा। तो देखिए 7 और 7 का एक स्क्वायर रूट और स्क्वायर बनेगा, और जो 2 है वो सिक्स, सिक्स टाइम है तो उसको 3 टाइम रिपीट करेंगे, मतलब 2 का स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय 2 का स्क्वायर मतलब मल्टीप्लाई बाय 2 का स्क्वायर। 7 का स्क्वायर स्क्वायर रूट से कट जाएगा और 2 के जितने भी स्क्वायर हैं वो भी स्क्वायर रूट से कट जाएंगे। तो पीछे हमारे पास रकम बचेगी 7 over 2 multiply by 2 multiply by 2, 3 time 2 है, तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 आ जाएगा। इस तरह 49 ओवर 64 का जो स्क्वायर रूट है वो आएगा 7 ओवर 8। इसी तरह अगला सवाल है, उसमें है 121 ओवर 625। तो 121 की फैक्टराइजेशन करेंगे वो 11 पर होगी, इलेवन, इलेवन, इलेवन ज़ा वन ट्वेंटी वन, फिर इलेवन वन ज़ा इलेवन। इसी तरह 625 जो है वो 5 के टेबल पे जा रहा है तो सिक्स, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, टू दूसरी साइड पे चला गया 5 के साथ वो 25 बन गया, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, इस तरह 125 को फिर 5 पे करेंगे तो फाइव टू ज़ा टेन, ट्वेल्व था तो वो 2 उधर 5 के साथ चला गया तो वो 25 बन गया, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। फिर 25 को 5 पे करेंगे तो वो 5 आएगा, 5 को 5 पे करें तो 1 आएगा। इस तरह इसकी फैक्टराइजेशन बन रही है 5 multiply by 5 multiply by 5 multiply by 5। तो हम लिखेंगे under root eleven multiply by eleven divided by under root five multiply by five multiply by five multiply by five. Two two का पेयर बना लेंगे, फिर वो जो उनका जो स्क्वायर होगा वो स्क्वायर रूट से कैंसिल आउट हो जाएगा, बाकी की बाकी हमारे पास बच जाएगा eleven over five multiply by five. तो फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव करेंगे वो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। इस तरह हमारा ये one twenty one over six twenty five का स्क्वायर रूट आएगा इलेवन ओवर ट्वेंटी फाइव। इसी तरह इसके स्टूडेंट्स बाकी सारे सवाल हैं, हमने इसी तरह इनकी फैक्टराइजेशन करनी है, फिर उनको स्क्वायर से स्क्वायर रूट से कैंसिल कर देना है और फिर वो हमारा आंसर आ जाएगा। अब नेक्स्ट हम क्वेश्चन पढ़ते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, उसमें हमने क्या करना है, उसमें भी हमने स्क्वायर रूट फाइंड करना है लेकिन डिवीजन मेथड से। जैसे हम पिछली एक्सरसाइज में दो डिवीजन, एक डिवीजन पढ़ते आए हैं, यहाँ पे दो डिवीजन हम पढ़े करेंगे, मतलब ऊपर वाली रकम के भी डिवीजन और नीचे वाली रकम के भी डिवीजन। तो इसमें देखिए one forty four over two twenty five है, तो पहले वन फोर्टी फोर की डिवीजन करेंगे, पेयर बनाएंगे। अब देखिए वन अकेला है तो वन वन ज़ा वन, माइनस करेंगे तो ज़ीरो आएगा, फिर दो वैल्यूज़ नीचे आएंगी। और जैसा कि आप सबको बताया हुआ है मैंने कि जो हमारे पास आंसर होता है और जिससे हम डिवाइड कर रहे होते हैं, हम इन दोनों को ऐड करें तो वो उस रकम के साथ फिर हम एक और रकम ऐड करते हैं जो ऊपर भी सेम हो और नीचे भी सेम हो, तो फिर हम उसको सॉल्व करते हैं। हम यहाँ पे देखिए वन प्लस वन करेंगे तो टू आएगा, फिर हम साथ में टू को करेंगे जिसको मल्टीप्लाई भी कर रहे हैं, साथ लगा भी रहे हैं और साथ में आंसर में भी वही आंसर है। तो ट्वेंटी टू को जब हम टू से करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा फोर्टी फोर, मतलब वन फोर्टी फोर का जो स्क्वायर रूट आएगा, जो डिवीजन मेथड से आएगा वो आएगा ट्वेल्व। इसी तरह टू ट्वेंटी फाइव है उसको हम सॉल्व करेंगे। अब देखिए टू है, टू को तो टू से नहीं कर सकते हम लोग, इसलिए हम वन से ही करेंगे। वन वन ज़ा वन, माइनस करेंगे वन आएगा और ट्वेंटी फाइव का ट्वेंटी फाइव पेयर नीचे आ जाएगा। फिर टू का वन प्लस वन को ऐड करेंगे टू और फिर साथ में फाइव लगाएंगे, मतलब ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करें तो वन ट्वेंटी फाइव इसका आंसर आ जाता है। इस तरह ये शो होता है कि जो टू ट्वेंटी फाइव है उसका अंडर रूट जो है वो है फिफ्टीन, मतलब वन फोर्टी फोर का ट्वेल्व, टू ट्वेंटी फाइव का फिफ्टीन। फिर हम अब ये देखिए जब इसका स्क्वायर रूट लिया तो ट्वेल्व ओवर फिफ्टीन आया, इसकी कटिंग करेंगे थ्री के टेबल पर, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। इस तरह से under root one forty four over two twenty five का जो स्क्वायर रूट आ रहा है वो आ रहा है टू फोर ओवर फाइव। इसी तरह स्टूडेंट्स इसके बाकी सारे सवाल हैं हमने इसी तरह सॉल्व करने हैं जैसे पिछला सवाल किया और पिछली एक्सरसाइजेस के क्वेश्चंस करते आए हैं। तो स्टूडेंट्स आपने इन सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है और एज अ नोट्स बना के हमें मुझे सबमिट भी करवा के जाने हैं। Okay students, thank you for watching my video. Please do your homework of these of this exercise and send uh, and uh, submit your homework. Thank you. Allah Hafiz. Please subscribe GKH channel, press bell icon, like, comment, share.